नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप लोग का हिंदी कच्छा में बच्चों, 11 वा क्लास वर्क में आप लोग बढ़न यर लव के बारे में पढ़ चुके होना आप लोग को याद है ना बच्चों? Very good तो बच्चों, आज 12 वा क्लास वर्क में बढ़न तालिबे समुधने सदंते सहा के बारे में पढ़ेंगे और इन बढ़नों को लिखेंगे साथ ही इसके पहले आप लोग सभी को मेरे साथ साथ ब्यांजन बढ़न पढ़ना है बच्चों, अब आप लोग को हिंदी पुस्तक के साथ साथ पैंसिल, इरेजर और हिंदी सिंगल लाइन कौपी निकालना है आप लोग को याद है ना बच्चो? अब हिंदी पुस्तक खोलिए बच्चों, पेज नमबर 81 में बच्चों, आप लोग पहले ब्यांजन बढ़न पढ़ चुके हो ना? आज आप लोग सभी को मेरे साथ साथ फिर ब्यांजन बढ़न पढ़ना है क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, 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 निया ट, ठ, ड, ध, अड, अड, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, भ, म, य, र, ल, व, व, इसी तरह आप लोग को ब्यांजन बढ़न पढ़ना है बच्चो य, र, ल, व, के बाद आज तालीबस स, मुधनेस स, देंतिस स, ह को लिखना है बच्चो बच्चो पेज नमबर 69 में पहले आप लोग को यहां आज का डेट लिखना है बच्चो आप लोग सभी को मेरे साथ साथ तालीबस स से कुछ शब्ध पढ़ना है तालीबस स सलजम सबजी के उपियोग में आने वाला एक परकार का कंद तालीबस स सहद सहद मतलब हनी तालीबस स सरीफा बच्चो सरीफा एक परकार का फल है तालीबस स सरबत सरबत को मीठा पेज भी कहा जाता है बच्चो बच्चो इस line पर इस dot में आप लोग तालिबसह को लिख लेना बच्चो आप लोग तालिबसह से कुशब्द पढ़ चुके होना अब आप लोग सभी को मेरे सासाथ मुध्रने सह से कुशब्द पढ़ना है मुध्रने स सट कोन सटकोन मतलब एक आकृती जिसमें छ़कोन होते है मुधने सका पर्योग को शब्दों के लिए किया जाता है जैसे बर्स बर्स मतलब साल या इयर जो हम कैलेंडर में देखते है मुधने सका पर्योग बर्षा शब्द के लिए भी किया जाता है बढ़शा मतलब बारिस या रेन बच्चों मूधने स को इस लाइन पर इस डॉट में आप लोग लिख लेना बच्चों आप लोग मूधने स से कुछ शब्द पढ़ चुके होना अब आप लोग सभी को मेरे साथ साथ दंते स से कुछ शब्द पढ़ना है दंते ससे सडक, सडक मतलब रास्ता या रोड दंते ससे सरोबर, सरोबर मतलब तालाब दंते ससे सबजी, सबजी मतलब भेजी टेबल्स दंते ससे सरकस, सरकस मतलब जादुगर, पशुरूओ, आधी का कौसल या तमाशा दिखाने वाला दल बच्चो इस लाइन पर दंतेशा को इस डॉट में आप लोग लिख लेना बच्चो आप लोग दंतेशा से कुछ शब्ध पढ़ चुके होना अब आप लोग सभी को मेरे साथ साथ ह से कुछ शब्ध पढ़ना है ह से हल्दी, हल्दी मतलब टर्मरिक ह से हबन, हबन मतलब यग, ह से हल, हल मतलब खेद जोतने का एक साधन, ह से हलवाई, हलवाई मतलब अनेक तरह की मिठाईया बनाने वाला बेगती बच्चो इस लाइन पर इस डोट में ह को आप लोग लिख लेना। बच्चो आप लोग सभी को फिर एक बार मेरे साध साध पढ़ना है। दंते ससे सडक, दंते ससे सरोबर, दंते ससे सबजी, दंते ससे सरकस हा से हल्दी, हा से हबन, हा से हल, हा से हल्वाई बच्चों आप आप लोग को हिंदी सिंगल लाइन कॉपी में लिखना है पहले लाइन पे आप लोग को पहले प्रस्न लिखना है बच्चो आप लोग को पहले यहां आज का डेट लिखना है प्रस्न नीचे दिये गए बर्णों को लिखो बच्चो आप लोग को यहां प्रस्न लिखना है बच्चो इसके पहले दिन हम लोग बर्ण यार अलावा को लिखे थे ना तो बच्चो बर्ण या रालावा के बाद बर्ण तालीबे समुधने सा दंते सा ह होता है अब आप लोग सभी को मेरे साथ साथ तालीबे समुधने सा दंते सा ह लिखना है बच्चो अब इस लाइन पर पहले तालीबश्रक को लिखेंगे बच्चो पहले एक छोटा सा गोल करना है फिर इसे नीचे की तरफ लाना है फिर थोड़ा सा उपर ले जाके इसे घुमाके फिर नीचे की तरफ लाना है बच्चो फिर यहां से एक लाइन देना है फिर उपर एक लाइन देना है बच्चो तलीबिस सर बच्चो अब मुधने सको लिखेंगे पहले एक छोटा सा लाइन देना है फिर इसे घुमा के थोड़ा सा उपर की तरफ ले जाना है बच्चो फिर यहां से एक लाइन देना है फिर यहां से एक लाइन देना है बच्चो फिर उपर एक लाइन देना है मुधने स बच्चो अब दंते सको लिखेंगे पहले आधा लिखना है फिर इसे थोड़ा सा घुमा के नीचे की तरफ लाना है फिर यहां से एक लाइन देना है बच्चो फिर यहां से एक लाइन देना है बच्चो फिर उपर एक लाइन देना है बच्चो दंतेस स, बच्चो अब हा को लिखेंगे, पहले एक छोटा सा लाइन देना है, फिर आधा लिखना है, फिर बच्चो यहां से घुमाते हुए नीचे की तरफ लाना है बच्चो, फिर उपर लाइन देना है बच्चो, ह, बच्चो, अब दूसरे लाइन में तालिवेस स, मुधने स, दंतेस स, ह को लिखेंगे, बच्चो पहले तालिवेस स को लिखेंगे, बच्चो आप लोग सभी मेरे साथ साथ लिख रहे हो ना, तालिवेस स, बच्चो, अब मुधने सा को लिखेंगे, मुधने सा, बच्चो, अब दंतेस सा को लिखेंगे, बच्चो, आप लोग सभी को मेरे साथ साथ लिखना है, दंतेस सा, अब हा को लिखेंगे, हा, तालिवेस सा, मुधने सा, दंतेस सा, हा, बच्चो, अब तीसरे लाइन में, तालिवेस सा, मुधने सा, दंतेस सा, हा को लिखेंगे, बच्चो, आप लोग सभी को मेरे साथ साथ लिखना है, तालिवेस सा, अब मुधने सा को लिखेंगे, मुधने सा, अब दंतेस सा को लिखेंगे, बच्चो, दंतेस सा, अब हा को लिखेंगे, ह, तालिवेस सा, मुधने सा, दंतेस सा, हा, बच्चो, अब इस लाइन में, तालिवेस सा, मुधने सा, दंतेस सा, हा को लिखेंगे, तालिवेस सा, अब मुधने सा को लिखेंगे, बच्चो, आप लोग सभी को मेरे साथ साथ लिखना है, मुधने सा, अब दंतेस सा को लिखेंगे, दंतेस सा, अब हा को लिखेंगे, ह, तालीबिस स, मुधिने स, दंतिस स, ह बच्चों, आप लोग बर्ण तालीबिस स, मुधिने स, दंतिस स, ह मेरे साथ साथ लिख चुके हो ना अब आप लोग का ग्लासवर्ग कम्प्रीट हो गया है अब आप लोग अपना होमवर्ग देखिए बच्चो अब होमवर्क के लिए आप लोग सुलेक पुस्तक खोलिए बच्चो पेज नेबर 44, 45, 46 और 47 में आप लोग का तालिबे सा मुधने सा दंते सा होमवर्क है बच्चो यहाँ आप लोग को आज का डेट लिखना है आप लोग को तालिबे सा मुधने सा दंते सा होमवर्क पेज लिखना है बच्चो थैंक यू